खतने की वाचा में परमेश्वर का जो वाईदा था, वो आज भी हमारे लिए लागू है उपती, अधियाई 17, वचन 1-14 जब अबराम निन्यान में वर्सका हो गया, तब यहवा ने उसको दर्शन देकर कहा मैं शर्व सक्तिमान इश्वर हूँ, मेरी उपस्तिती में चल और सिद्ध होता जा, मैं तेरे साथ वाचा बांदोंगा, और तेरे वंच को अत्यन्त ही बढ़ाऊंगा तब अबराम मूग के बलगिरा, और परमेश्वर उससे यो बाते करता गया देख, मेरी वाचा तेरे साथ बंदी रहेगी, इसलिए तुझ जातियों का समू का मूल पिता हो जाएगा इसलिए अब से तेरा नाम अबराम न रहेगा, परन्तु तेरा नाम अबराम होगा क्योंकि मैंने तुझे जातियों को समू का पिता ठहराया है, मैं तुझे अतियंत फलवंत करूँगा और तुझको जाती जाती का मूल बना दूँगा, और तेरे वंस में राजा उत्पन होंगे और मैं तेरे साथ और तेरे पश्चात पीड़ी पीड़ी तक तेरे वंस के साथ भी इस आशय की यूग-यूग की वाचा बानता हूँ कि मैं तेरा और तेरे पश्चात तेरे वंस का भी परमेश्वर रहूँगा और मैं तुझ को और तेरे पश्चात, तेरे वंस को भी यह सारा कनान देश जिसमें तु परदेशी होकर रहता है इस रिती दूँगा कि वह यूग-यूग उनकी निज भूमी रहेगी और मैं उनका परमेश्वर रहूँगा फिर परमेश्वर ने अबराम से कहा तू भी मेरे साथ बांदी हुई वाचा का पालन करना तू और तेरे पश्चात तेरा वंस भी अपनी अपनी पीडी में उसका पालन करे मेरे साथ बांधी हुई वाचा जिसका पालन तुझे और तेरे पश्चात तेरे वंस को करना पड़ेगा वह यह है तुम में से एक-एक पुरुस का खतना हो तुम अपनी-अपनी खलडी का खतना करा लो जो वाचा मैं और तुम्हारे बीच में है उसका यही चिन होगा पीडी-पीडी में केवल तेरे वंस ही के लोग नहीं पर जो तेरे घर में उत्पन हुआ हो अथवा परदेशियों से रुपा कर मोल लिया हो ऐसे सब पुरुस भी अब आट दिन के हो जाए तब उनका खतना किया जाए जो तेरे घर में उत्पन हो अथवा तेरे रूपे से मोल लिया जाए उसका खतना अवश्य ही किया जाए इस प्रकार मेरी वाचा जिसका चिन हा तुम्हारी देह में होगा वह यूग यूग रहेगी जो पुरुस खतना रहित रहे अर्थांत जिसकी खलडी का खतना न हो वह प्राणी अपने लोगों में से नस्ट किया जाए क्योंकि उसने मेरे साथ बांदी हुई वाचा को तोड़ दिया उत्पति के पुस्तत के अध्याई सत्रा में परमेशोर ने अबरहम से खतने की वाचा बांदी थी जो हमें आत्मिक खतना दिखाती है जिसके द्वारा मिलाव पॉले तंबु में बलिदान के सीर पर हाथ रखने के द्वारा इसराइलियों के सारे पाप दुर हो जाते थे और वैसे वे अपने पाप उसके उपर डालते थे दूसरे सब्दों में परमेशोर ने अबरहम से जो वाचा बांदी थी वह पाप बली का और होम बली का प्रतिबिम था परमेश्वर ने खतने के द्वारा अबराहम से जो वाइदा किया था कि वह उसका परमेश्वर होगा और उसके वंसजों का परमेश्वर होगा मिलाप वाले तंबू को आदर देते हुए भविश्यवान की गई कि अबराहम के वनसज़ को बलिदान के सिर पर हात रख कर अपने सारे पाप उसके सिर पर डालने होंगे हमें भी यह जानना और विश्वास करना चाहिए कि यह हमें दिखाता है कि नए नियम के समय में येश्व युहनना से बप्तिस्मा लेकर जगत के सारे पापों को अपने उपर उठाया परमेश्वर ने अबराम से वाइदा किया और उसने उसको बहार ले जाके कहा आकास्टी और द्रस्टी करके तारागन को गिन क्या तू उनको गिन सकता है फिर उसने उससे कहा तेरा वंस ऐसा ही होगा अबराम के सामने फिर से प्रगट होकर परमेश्वर ने फिर से एक बार और वाइदा किया मैं तुझे उठपन अत्यंत फलवंत करूँगा और तुझको जाती जाती का मुल बना दूँगा और तेरे वंस में राजा उठपन होंगे और मैं तेरे साथ और तेरे पश्चात पीड़ी पीड़ी तक तेरे वंस के साथ भी इस आश्राई की यूग यूग की वाचा बानता हूं कि मैं तेरा और तेरे पश्चात तेरे वंस का भी परमेश्वर रहूँगा उच्पति अधियाई 17, बचन 6 और 7 परमेश्वर ने अबराहम और उसके वनस जो से किये हुए वाईदा खतने से आया खतना और इस्राइल के लोग जब परमेश्वर के सामने पाप बली पर हात रखकर बलिदान अरपन करते थे उसके अनुरूप है यह नए नियम के समय के लिए भविश्यवानी भी हुआ था कि येश्व योहन्ना से बक्तिस्मा प्राप्त करके पापों को अपने उपर उठा कर पापों की माफी को परिपूर्ण करेगा हमें यह जानना और विष्वास करना चाहिए कि पूराने नियम का खतना जो अबराहम को परमेश्वर के द्वारा वाइदा किया गया था वह नए नियम में येश्व के बक्तिस्मा के द्वारा पापों की धोने से आत्मिक खतना करने में प्रगट हुआ और उसके अतिरिक्त यह हमें कहता है कि जब मिलापवाले तंबु में मलिदान चड़ाना था तब इजराइलियों को अबराहम के विश्वास की आवश्चता थी परमेश्वन ने अबराहम से कहा तुम अपनी अपनी खलिडी का खतना करा लेना जो वाचा मैंने और तुम्हारे बीच में है उसका यही चीन होगा पीडी-पीडी में केवल तेरे वंस की है लोग नहीं पर जो तेरे घर में उत्पन हुआ हो अत्वा परदियो सियों से रूपा देकर मोल लिया जाए ऐसे सब पूरुस भी जब आठी दिन के हो जाए तब उनका खतना किया जाए दूसरे सब्दों में परमेश्वर ने खतने के द्वारा अबराहम और उसके वंस जो के साथ वाचा बांदी उसने वाइदा किया कि वह अबराहम का परमेश्वर होगा और उसके वंस जो का परमेश्वर होगा लेकिन उसके बदले में अबराहम और उसके वंस जो को खतना क तुम्हारी दे में होगा वहां यूग यूग रहे की। उत्पती अध्याई 17 वचंती राम। इसलिए संसार के सारे लोगों में केवल इसराइली पूरुसों को अबराहम के दिन से खतना करवाना पड़ा। वरतमान समय में खतना सिहत के फाइदे की वज़से किया जाता है। लेकिन उस समय केवल इसराइली पूरुस खतना करवाते थे। यह परमेश्वर के द्वारा अबराहम को किये गए वाइदे का चीनह था। और परमेश्वर ने उसे और उसके वंसद जो को वाचा की ये निसानी रखने के लिए कहा जो उसने उन लोगों के साथ बांदी थी उद्पती अध्याई 17 वचन 11 कहता है तुम अपनी अपनी खलडी का खतना करालना। जो वाचा मेरे और तुम्हारे बीच में है उसका यही चीनह होगा। इसलिए खतना वाचा का चीनह था। संक्सिप में इस तरब परमेश्वर ने अपनी वाचा बांदी थी। आप कैसे जानते हैं कि आप मेरे लोग हैं। आप अपने खतने के चीनह की वज़े से जानते हैं। अब से जो भी पूरुस तुम्हारे बीच जनम ले उसे अपने खलडी का खतना करवाना होगा। इस तरह से मेरी वाचा अनितकाल तक तुम्हारी देह में रहेगी। मैं तुम्हें परमेश्वर ने कहा कि उसने अबराहम और उसके वनसज के साथ जो वाचा बांदी थी वहां उनकी देह में पाई जाती है। दूसरे सब्दों में परमेश्वर की वाचा इसराइली पूरुस की देह में चिनह के रूप में थी। परमेश्वर ने इसराइली लोगों के खतने के द्वारा उनसे वाचा बांदी। और उसी तरह पूरुस ने खतना किया है कि नहीं किया है उससे तैह होता था कि वह अबर वास्तों में अबराहम इस्राइल के लोगों के लिए महत्वपूर्ण देखती है। इस्राइल के लोगों के लिए मुसा से भी अधिक महत्वपूर्ण मनुश्य है। व्यवस्था का पिता यानि कि अबराहम था जो व्यवस्था का विस्वास का पिता था। हाला कि बहुत सारे इसे इस्राइली है जिन्हें नुह एाद नहीं, लेकिन ऐसे बहुत कम इस्राइली है जिन्हें अबराहम याद ना हो। के साथ परमेश्वर ने जो वाचा बांदी थी वह आज भी लागू है इसराइल के लोग पूरे तोर पर यह मानते हैं और विस्वास करते हैं कि हम अबराम की संतान है हमारे लोग अपनी देह में खतने के चिनों को लेकर चलते हैं इसलिए परमेश्वर हमारा परमेश्वर है और हम उनके अपने लोग है इसराइल के लोग अपने आप को चुने हुए लोग मानते हैं उसका कारण है कि वे आज भी परमेश्वर ने खतने के द्वारा अबराम से जो वाचा बांदी थी उस पर विस्वास करते हैं अबराम की दो पतनिया थी, उसकी उचित पतनी का पतनी सारा, जिसका नाम परमेशवर के द्वारा बाद में सारा रखा गया था, और उसकी दूसरी पतनी हाज़िरा जो सारा की दासी थी, सारा बच्चा पै convex पैदा नहीं कर सकती थी, इसलिए अबराम ने सोचा कि वह घ्र की लेकिन परमेश्वर ने स्पस्ट रुप से कहा कि क्योंकि सारा अबराहम की उचिक पत्नी है इसलिए उसके द्वारा उसका नीज संतान अबराहम को देगा जिसके द्वारा वह आसमान के तारों जितने वंस देगा जबकि परमेश्वर ने वाइदा किया था कि वह सारा के पेट से जन्मे बच्चे को ही पहचानेगा इसलिए इस्मायल जो उसकी दूसरी पत्नी हाजिरा से पैदा हुआ था वह परमेश्वर के आगे नहीं पहचाना गया यदि इस्राइल के लोग खतना नहीं करवाते तो परमेश्वर ने उनके साथ जो वाचा बांदी थी वह लागू नहीं होती परमेश्वर ने उनसे वाचा के चिनह के रूप में खतना करवाने को कहा जिससे कि यह वाचा उनकी देह में रहे वैसे ही इसराइल के लोगों को निश्चित रूप से खतना करवाना था क्योंकि खतना रहित व्यक्ति परमेश्वर की वाचार से वंचीत हो जाता सायद तक इसराइल के लोगों में ऐसा कोई नहीं है जिसने खतना ना करवाया हो क्योंकि वे अच्छी तरह से जानते हैं कि खतना रहीत व्यक्ति अन्य जाती के समान है जो परमेश्वर के वाइदों से वन्चीत है आत्मिक खतना परमेश्वर ने अबराहम और उसके वंस के साथ जो वाचा बांदी थी वह तब परिपूर न हुई जब येश्व मसीष पूत्वी पर आए और युहनना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा लेकर मनुष्य जाती के सारे पापों को अपने उपर उठाया और पापों की माफी दी परमेश्वर ने इसरायलियों से कहा कि वे मिलाव पाले तंबू के आंगन का द्वार नीले बैंजनी और लाल रंग के कपड़े और बटी हुई सनी के कपड़े से बुने मिलाप वाले तंबू के इस विगत से परमेश्वर ने हमें सिखाया कि उधार येश्व मसी के द्वारा आएगा जो लोग इस सत्य पर विश्वास करते हैं कि प्रभू इस पृत्वी पर आए तीस साल की उम्र में युहनना से बक्तिसमा लेकर मनुष्य जाती के सारे पाप उनके उपर उठाए कुरूस पर मरा, मृत्यू में से जीवित हुआ और ऐसे हमारे सारे पापों को माफ किया वे सब अबराहम के वनसज है परमेश्वर उनका परमेश्वर बना है जो मिलाप वाले तंबू के नीले, बैंजनी और लाल कपड़े और बटी हुई सनी के कपड़े पर विश्वास करते है येश्व के बक्तिसमा पर विश्वास करने के द्वारा हमें आत्मिक खतना करवाना चाहिए यहां आत्मिक खतना और कुछ नहीं लेकिन येश्व के बक्तिसमा द्वारा हमारे सारे पाप येश्व पर चले गए है ऐसा विश्वास करने के द्वारा हमारे रिदे से पापों को दूर करना है वैसे ही जिन्होंने आज नीले, बैंजनी और लाल कपड़े और बटी हुई सनी के कपड़े में प्रगट हुए पानी और आत्मा के सूसमाचार पर विश्वास करने के द्वारा पापों की माफी पाई है वे सब परमेश्वर के राज्य के राजा है और उनकी संतान है जैसे परमेश्वर ने उत्पती अधियाई 17 वचन 6 में वाईदा किया था तेरे वंस में से राजा उत्पन होंगे वास्तव में उसके लोग पूरी दुनिया में उठ खड़े होए यदि हम अबराम के वंस बनना चाहते हैं तो हमें येश्व के बप्तिस्मा पर जो उसने इस पृत्वी पर लिया था और कुरुस पर के उसकी लहू पर विश्वास करना होगा उसी रूप से येश्व के बप्तिस्मा पर विश्वास करना कितना जरूरी है या इस बात को मैं ज़ादा जोर देना चाहता हूँ येशु मसी राजाओ का राजा है वह राजाओ का राजा है जो बैंजनी वस्तर पहिन कराया युहना अधियाई 19 वचन 5 येशु मसी ब्रह्मान्ड का राजा और सुष्टी करता है वह परमेश्वर का इकलोता बेटा है वह पिता की इच्छा को पूरा करने के लिए इस पृत्वी पर आया और हमें हमारे पापों से छुडाने के लिए उसने अपने बप्तिस्मा के द्वारा एक ही बार में हमारे सारे पापों को अपने उपर उठा लिए हमारे पापों को दूर करने के लिए उसने हमारे विदेश से सारे पापों को निकाल दिया और अपने बप्तिस्मा से उसे अपने उपर उठा लिया और कुरुष पर लहू बहाने के द्वारा हमारे सारे पापों की वज़े से उसका न्याय हुआ उसी रूप से इस सत्यप पर विश्वास करने वाले सबी लोग अबराहम का वन्सच बन सकते हैं अबराहम उसका परिवार और उसके वन्स ने सारी रिक रूप से खतना करवाया था यहां तक की पैसे देकर खरी दे गए अन्य जाती के गुलामोंने भी खतना करवाया था जब उन्होंने वाचा पर विश्वास किया और खतना करवाया तब यहां अन्य जाती के गुलाम भी आशिशित हुए और परमेश्वर उनका भी परमेश्वर बना उसी रूप से विश्वास से हम परमेश्वर की संतान बने है विश्वास से हमने परमेश्वर से आसिस पाई है विश्वास से हमने स्वर्ग में प्रवेस किया है और विश्वास से हम इस पृत्वी पर राजा की तरह जी रहें नयनियम के समय में यहां उन लोगों का विश्वास है जो मानते हैं कि येशु ने अपने बप्तिस्मा के द्वारा जगत के सारे पापों को अपने उपर उठा लिया हाला कि कुछ लोग दावा करते हैं कि केवल कुरूस पर के येश्यू के लहु में विश्वास करने के द्वारा उनके पाप माफ किये गए है ऐसा होने पर भी वे मिलाव वाले तंबु के युग में बली के सिर पर हाथ रखे जाने की वीदी पर विश्वास करते हैं और येश्यू के बप्तिस्मा को थोड़ा सा ही महत्व देते हैं। इसलिए वे आग्रे करते हैं कि येश्यू के पुथ्वी पर के पहले आग्मन से पहले और मुसा के मिला पाले तंबू के पहले अबराहम के विश्वास को स्विकार किया गया था। इसलिए येश्यू के बप्तिस्मा के स्पष्ट वचन पर विश्वास किये बिना केवल क्रूसपर के लहू के वचन पर विश्वास करने के द्वारा उनको उद्धार मिला है। वहाँ जलाना परमेश्वर के मन में था। आज के मसीयों के बीच में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन हैं गलत फेमी है कि विश्वास से आत्मिक खतना करवाये बिना केवल आँख बंद करके येश्यू पर विश्वास करने से वे बचाये गये हैं। येश्यू के बप्तिस्मा के द्वारा उनके सारे पाप उसके उपर डाले गये हैं। इस बात पर विश्वास किये बिना वे केवल येश्यू को कुरूस पर चड़ाये जाने पर विश्वास करते हैं। यह लोग कभी भी परमेश्वर के लोग नहीं बन सकते क्योंकि वे इस तरह से विश्वास करते हैं जिससे उनके रिदे से पाप दूर नहीं होता। जैसे परमेश्वर ने कहा है कि खतना उसकी वाचा का चिन्ह है इसलिए खतना रहीत व्यक्ति का परमेश्वर की वाचा से कोई लिना देना नहीं है क्या येश्णु ने यूहना बप्तिस्मा देने वाले से जो बप्तिस्मा लिया था उस पर विश्वास किये बिना लोग पाप से बच सकते हैं क्या ऐसे लोग परमेश्वर की संतान बन सकते हैं, क्या वे स्वर्ग में प्रवेस कर सकते हैं, क्या वे उसके राज्य में राजा बन सकते हैं, इन प्रस्वनों का उत्तर है नहीं आज हमने जो मुख्य भाग पड़ा, वो हमें इस उत्तर के लिए स्पष्ट प्रमान देता है, आज परमेश्वर ने अबराहम से वाचा बांदी थी, वह वही वाचा है जो उसने आप से और मुझसे बांदी है, जिन्होंने येश्वर को अपना उध्धार करता स्विकार किय उसके बब्तिस्मा और उसके लहू पर विश्वास किया है, जो लोग ऐसा विश्वास करते हैं, उनको परमेश्वर ने अबराहम को जो आशिश दी थी, वही आशिश मिलेगी, येश्वर के सच्चे विश्वासी खुद के बनाए हुए सिध्धान पर नहीं चलते, विश्वास के मसीयों के बीच में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका विश्वास गलत है, जो अपने विचार के मुताबिक परमेश्वर पर विश्वास करते हैं और उसका अनुशरन करते हैं, और फिर भी इस बात से अंजान है कि वे जो भी विश्वास करते हैं वह गलत है ऐसे लोगों के विश्वास की निव ही गलत है आखे बंद करके विश्वास करना ही किसी भी तरह से येशु उन्हें बचा लेगा यह उनके विवेक को तुरुप्त करने के लिए काफी है लेकिन उन्हें यह जानना चाहिए कि परमेश्वर उनके अंधे विश्वास का स्विकार नहीं करता हमारे प्रभू ने कहा है कि जो कोई भी उसके पीछे आना चाहे उसे पहले अपने आपका इंकार करना होगा और अपना क्रूस उठाना होगा जो व्यक्ति परमेश्वर के व्यचन पर विश्वास करता है उसे अपने विचारों को छोड़ना चाहिए और वास्तों में परमेश्वर का व्यचन क्या कहता है उस पर विश्वास करना चाहिए आज आपको और मुझे पाप की माफी पर विश्वास करना चाहिए जो येश्व ने इस पृत्वी पर आकर अपने बप्तिसमा के द्वारा जगत के सारे पापों को अपने उपर उठाकर, कुरुस्क पर अपना लहू बहाकर और मृत्यू से जीवित होकर हमें दिया है। इन दिनों बहुत से ऐसे लोग हैं जो इस पर विश्वास नहीं करते लेकिन वे आँखे बंद करके येश्व के नाम को थाम कर कहते हैं कि विश्वास करने का उनका अपना तरीका है। दूसरे उदारन में ऐसे लोग हैं जो दावा करते हैं कि जब वे कलिस्या में जाते हैं, उपवास करते हैं और रात बर प्रातना करते हैं इसलिए उनके पाप दूर हुए हैं। वे अपने पापों से इतने पीडित है कि वे पश्रतात की प्रात्ना करना बंद नहीं कर सकते। इस प्रकार के विश्वास का सच्चे उधार से कोई लेना देना नहीं है। जो पानी और आत्मा के सुसमचार से आता है, जो प्रभु ने हमें दिया है। परमेश्वर के वच्चन में कहा, ऐसा कहा गया है कि यदि हमारे पास ऐसा विश्वास होगा, तो वह हमें माफ करेगा। कहीं नहीं। यह लोग असपस्ट रुप से सचित हैं कि परमेश्वर संपुन है और येशु सर्वसामर्ती है। और परमेश्वर के बारे में अपने अस्पस्ट और खोकले गनान को अस्थिर विश्वास के साथ जोड़ते हैं। इस प्रकार से वे परमेश्वर का नाम व्यर्थ में लेते हैं। अपने पाप को भूलके और भी ज्यादा परमेश्वर के क्रोध को अपने उपर लाते हैं। ऐसे लोगों ने मिथ्या येश्यू को बनाया है और उद्धार को अपनी रिती से अनुदित किया है और अपनी मन गणन कल्पना पर विश्वास करते हैं। उत्पती अधियाई 17 वचन 14 में लिखा है जो पूरुस खतना रहित रहे अर्थाद जिसकी खलरी का खतना न हो वह प्राणी अपने लोगों में से नस्ट किया जाए क्योंकि उसने मेरे साथ बांधी हुई वाचा को तोड़ दिया। परमेश्वर ने स्वस्ट रुप से हमें वाइदा किया है कि वह आत्मिक खतने की द्वारा हमें हमारे पापों से बचाएगा। परमेश्वर के द्वारा वाइदा किये हुए सुसमाचार पर विश्वास नहीं करते और इसलिए वे परमेश्वर के लोगों में से बहार निकाल दिये गए और उसके द्वारा शापित है। विश्वास की नियु जो हमें हमारे पापों से बचाती है वह और कुछ नहीं लेकिन पानी और आत्मा का सूo समचार है जब पानी और आत्मा की सूसमचार को हमारे नियू के तौर पर रखा जाए केवल तबी हम द्रड़ता से परमेश्वर की वचन पर विश्वास कर पाएंगे कैसे आत्मिक अन्य जाती के लोग जिनके रिदे आत्मिक खतना रही थे वे परमेश्वर के वचन को उनकी रिदे में रख सकते हैं वे ऐसा कभी नहीं कर सकते क्योंकि पानी और आत्मा का सूसमचार हमें आत्मिक खतना करने के लिए अनुमती देता है परमेश्वर की संतान बनने योग्य बनाता है इस पुगता निव के बगेर परमेशर का वशन केवल बौधी गनान के रूप में हमारे पास आता है इसलिए नया जन्म पाए हुए सेवक की सिक्षा केवल उन लोगों के लिए सपस्ट तौर पर उपलब्ध है जो पानी और आत्मा के सूसमाचार पर विस्वास करते हैं दूसरे सब्दों में पानी और आत्मा के सूसमाचार से नया जन्म पाए हुए लोग परमेशर के वचन को सुन और समझ सकते हैं जो हम ऐसे लोगों से मिलते हैं, जो पानी और आत्मा के सुसमाचार का अनाधर करते हैं, जो केवल कुरूस के लहू से नया जन्म पाने का दावा करते हैं, और कहते हैं कि हम सब एक ही परमेशवर पर विश्वास करते हैं, तब हमें ऐसा लगता है कि हम पूरे तौर से अलग परमेश्वर के बारे में बात कर रहे हैं यहां सच्चा परमेश्वर कौन है सच्चा परमेश्वर वह है जिसने अबराहम को वाचा दी थी परमेश्वर ने अबराहम और उसके वंस को वाइदा किया था कि इस प्रकार मेरी वाचा जिसका चिन्ह तुम्हारी देल में होगा वह यूग यूग रहेगी उत्पती अध्याई 17 वचन 13 यह चिनक कहां है जो हमें कहता है कि हमने हमारे पापों को माफ़ी पाई है यह हमारे दिल में है हमारे पूरे दिल से येश्यु के बप्तिस्मा पर विश्वास करने के द्वारा हम के कारण प्रभू ने बप्तिस्मा लिया ताकि वह हमारे पापों को अपने उपर उठा सके और हम आत्मिक खतना किये हुए व्यक्ति बने इस सत्य पर हमारे विश्वास के द्वारा हमने हमारे सारे पाप येश्यु मसीप डाले और बदले में येश्यु यह पाप को आप बचा है? बिल्कुल नहीं. यह सब सुसमाचार के अद्भुत सत्य की वज़े से परिपूना हुआ. कैसे आप और में अबराम के वनसज बन सकते हैं? कि येशु ने अपने बप्तिस्मा के द्वारा हमारे सारे पाप अपने उपर उठा लिए और कुरुस पर हमारे पापों की वज़े से उसका न्याई हुआ और हमने पापों की माफी पाई. इस रिती से आप और में आत्मिक तौर पर अबराहम के वनसज बने हैं. जिन्होंने पानी और आत्मा से नया जिन्म पाया है, उन्हें यह जानना चाहिए कि वास्तों में वे कौन है. आप और में जो पानी और आत्मा के सूसमाचार पर विस्वास करते हैं, वे सब परमेश्वर की संतान और उनके लोग हैं जिन्होंने विस्वास से आत्मिक खतना करवाया है. हम आने वाले हजार साल के राज्यों के राजा है जो परमेश्वर की सार इस रुष्टी पर राज करेंगे और उसके वहिभव का आनन्द उठाएंगे इस तरह अब हमारी अवस्था बदल गई है क्या संसार के लोग जानते हैं कि हम वास्तों में कौन है वे नहीं जानते लेकिन परमेश्वर के वचन पर विस्वास करने के द्वारा हमारी अवस्था बदल गई है उसी रुप से अब हम खुद को स्पष्ट रुप से जान सकते ह जिन्होंने पर्मेशवर के बचन के द्वारा नया जिन्म पाया है वे जानते हैं कि वास्तों में वे कौन है हम मूल रूप्से उन लोगों से अलग हैं जो अपनी सांसारिक धार्मिक समाज में दिखावा करते हैं जो जुठे सिध्धानत का प्रचार करते हैं, जिसको नकारा जाता है, और जो नया जिनम पाये हुए परमेश्वर के सच्चे लोगों के सामने बिना उच्सा के दिखाई देते हैं, जिसे इसराइल के लोग विश्वास करते थे कि वे चुने हुए लोग हैं, और इसमायल के वनसजों को अलग तरीके से दिखते हैं, वेसे ही हम जो अबराहम के आत्मिक वनसज है, उन्हें अपने आप को परवेश्वर के द्वारा चुने हुए लोग मानने का अधिकार है, हम मैंसे जो लोग पानी और आत्मा के सुसमाचार पर विश्वास करते हैं, वे सौभाग् के राज्ये में प्रवेश्व कर सकते हैं, और जैसे परमेश्वर ने अबराहम को वाइदा किया था कि वह उसके वनस को आस्मान के तारों के समन बनाएगा, हम अपनी आखों से इस वाचा की परिपूर्णता का प्रमान देख सकते हैं, यह वो आशिष है जो परमेश्वर हमें भी है, हमारे रिदे के खतने के द्वारा परमेश्वर ने हमें जगत के पापों से बचाया है, और विश्वास का यह खतना मिलाव पाले तंबू के द्वार को बनाने के लिए इस्तिमाल किये गए नीले, बैंजनी और लाल कपड़े और बटी हुई सनी के कपड़े से बनाहे